क्लिनिकल Thermometer तो आप सबने देखा होगा। Thermometer से हम टेम्परेचर मेजर करते हैं। जिसका टेम्परेचर हमें मेजर करना होता है, हम Thermometer को उसके कांटेक्ट में कुछ देर रख देते हैं, तो उसका रीडिंग हमें यह बता देता है कि उस बॉडी का टेम्परेचर कितना है। पर यह काम कैसे करता है? देखिए, जब भी दो ऑब्जेक्ट्स कांटेक्ट में होता है तो हीट गर्म ऑब्जेक्ट से ठंडे ऑब्जेक्ट में फ्लो करता है, जब तक कि दोनों का टेम्परेचर सेम ना हो जाए। Thermometer के अंदर रहता है mercury, तो कुछ देर Thermometer को किसी ऑब्जेक्ट के कांटेक्ट में रखने से Thermometer के अंदर का mercury उसी ऑब्जेक्ट के टेम्परेचर में आ जाता है। और आपको पता होगा कि नॉर्मली किसी ऑब्जेक्ट का टेम्परेचर बढ़ने से उसमें होता है थर्मल एक्सपेंशन। तो Thermometer जिस टेम्परेचर में होता है उसी के हिसाब से mercury का वॉल्यूम होता है, और वॉल्यूम बढ़ने से mercury Thermometer के अंदर के नली से आगे बढ़ता है। mercury जितना आगे तक बढ़ा होगा उतना ही होगा उस ऑब्जेक्ट का टेम्परेचर।